नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम कंप्यूटर से संबंधित कुछ प्रश्नों को यहाँ डिस्कस करेंगे। तो जिन प्रश्नों की हम यहाँ बात करेंगे उनको पहले देख लेते हैं। तो चलिए, सबसे पहला जो हमारा प्रश्न है कि कंप्यूटर के सभी भागों के बीच सामंजस्य कौन स्थापित करता है। तो जो कंप्यूटर के पार्ट होते हैं, जो भाग होते हैं, उनके बीच में जो सामंजस्य है वह कौन स्थापित करता है, ये हमें बताना है। इसके लिए ऑप्शन है, ऑप्शन ए है लॉजिक यूनिट, बी है कंट्रोल यूनिट, सी है एएलयू और डी है ए सभी। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वह है कंट्रोल यूनिट। यानी कंप्यूटर के अंदर जो भाग होते हैं, कंप्यूटर के जो पार्ट होते हैं, उन सभी में जो सामंजस्य स्थापित करता है वह करता है कंट्रोल यूनिट। ठीक है, इसके संबंध में कुछ अतिरिक्त जानकारी है कि कंप्यूटर के सभी भागों के बीच सामंजस्य सीयू स्थापित करता है और सीयू को भी कहा, कहा जाता है कंट्रोल यूनिट। ठीक है, यह सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू का एक घटक होता है, इसे नियंत्रण इकाई भी कहते हैं और शॉर्ट में ही इसे सीयू यानी कंट्रोल यूनिट कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि सीपीयू के कार्य हैं। ऑप्शन ए है इनपुट तथा आउटपुट डिवाइस को नियंत्रित करना, ऑप्शन बी है डेटा को तत्कालिक रूप से स्टोर करना, ऑप्शन सी है निर्देशों को पढ़ना और आदेश करना, और ऑप्शन डी है ए सभी। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी ए सभी। यानी जो काम दिए गए हैं इनपुट तथा आउटपुट डिवाइस को नियंत्रित करना, डेटा को तत्कालिक रूप से स्टोर करना और निर्देशों को पढ़ना और आदेश करना, ये सारे काम सीपीयू के हैं। आगे बढ़ते हैं, कंप्यूटर का भाग जो जोड़, घटाव, गुणा, भाग और तुलनात्मक कार्य करता है। ऑप्शन ए है एएलयू, ऑप्शन बी है मेमोरी, ऑप्शन सी है सीपीयू और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वह है एएलयू। यानी एएलयू है जो कि जोड़, घटाव, गुणा, भाग और जो तुलनात्मक कार्य होते हैं वो सारे कार्य करता है। आगे बढ़ते हैं कि आउटपुट क्या है। ठीक है, तो ऑप्शन ए है वह जो प्रोसेसर यूजर से ले, वह जो यूजर प्रोसेसर को दे, वह जो प्रोसेसर को यूजर से मिले, और डी है प्रोड्यूस किया गया परिणाम। ठीक है, तो हमें बताना है इसमें आउटपुट। तो आउटपुट होता है जो कि परिणाम है जो प्रोड्यूस किया गया है वही होता है आउटपुट, यानी इसका डी ऑप्शन सही है।
आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि कंप्यूटर द्वारा प्रोड्यूस किया गया परिणाम क्या कहलाता है। ठीक है, अभी पीछे वाला जो क्वेश्चन था उसी का जस्ट अपोजिट क्वेश्चन ये है। ठीक है, उसमें ही पूछा गया था कि आउटपुट क्या है, तो आउटपुट था प्रोड्यूस किया गया परिणाम। अब इसमें पूछ दिया है कि प्रोड्यूस किया गया परिणाम क्या है, तो प्रोड्यूस किया गया परिणाम क्या होगा, वह होगा आउटपुट, यानी कि इसका जो सी ऑप्शन होगा वो बिल्कुल करेक्ट होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि इंफॉर्मेशन सिस्टम में अल्फा न्यूमेरिक डाटा सामान्यतः क्या रूप लेता है। ऑप्शन ए है वाक्य और पैरा, पैराग्राफ, ऑप्शन बी है नंबर और अल्फाबेटिकल करेक्टर, ऑप्शन सी है ग्राफिक शेप और फिगर, ऑप्शन डी है फिशिंग स्वान्स। ठीक है, तो इसका सही नम, आंसर है नंबर और अल्फाबेटिकल करेक्टर, यानी बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं कि जो डाटा होता है यह एक अपूर्ण तथ्य या आंकड़ा है। ठीक है, रॉ फैक्ट जिसको बोलेंगे वह है डाटा, जिसका कि कोई अर्थ नहीं होता है। और डाटा के निम्नलिखित प्रकार होते हैं, कौन कौन है? अल्फाबेटिकल डाटा जो कि ए टू जेड होता है, न्यूमेरिक डाटा जो कि जीरो टू नाइन होता है, और सिंबॉलिक डाटा जो भी सिंबल होते हैं प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड, ये सारा सिंबॉलिक डाटा कहलाता है। और इंफॉर्मेशन सिस्टम में अल्फा न्यूमेरिक डाटा और नंबर और अल्फाबेटिकल करेक्टर का रूप लेता है, यानी कि वन और टू ये दोनों काम करते हैं इंफॉर्मेशन सिस्टम में। आगे बढ़ते हैं कि सीपीयू के एक कंपोनेंट के रूप में निम्न में से कौन सा होता है। ठीक है, सीपीयू का कंपोनेंट हमें बताना है। पहला है मेमोरी रेगुलेशन यूनिट, दूसरा है फ्लो कंट्रोल यूनिट, तीसरा है एएलयू और चौथा है वेब ब्राउजर। तो इसका जो सही आंसर है वह है एएलयू, यानी सीपीयू का जो कंपोनेंट होता है वह एएलयू होता है। आगे बढ़ते हैं कि सीपीयू के अधिकांश कार्यों को एएलयू यानी अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट द्वारा किया जाता है, जो इनपुट रजिस्टरों से डेटा लोड करते हैं। एएलयू आउटपुट रजिस्टर में परिणाम को स्टोर करता है। ठीक है, नियंत्रण इकाई इन रजिस्टरों एएलयू और मेमोरी के बीच डेटा को स्थानांतरित करती है। आगे बढ़ते हैं, डॉट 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 कच्चे तथ्य बताता है, जबकि डॉट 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 से डाटा अर्थपूर्ण बन जाता है। ठीक है, दो ऑप्शन भरना है, पहला यहाँ आएगा और दूसरा यहाँ आएगा। ठीक है, तो ऑप्शन ए है सूचना और रिपोर्टिंग, बी है डाटा और सूचना, सी है सूचना और बिट्स, और डी है रिकॉर्ड और बाइट। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, यानी पहले ऑप्शन में भरना है डाटा। डाटा जो है कच्चे तथ्य बताता है, जबकि जो सूचना होती है इससे डाटा जो है अर्थपूर्ण बन जाता है, यानी ऑप्शन बी इसका करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं जो डाटा होता है यह एक अपूर्ण तथ्य यानी रॉ फैक्ट होते हैं जो कोई अर्थपूर्ण भाव नहीं देते, जैसे A to Z, zero to nine, plus minus जो भी सिंबल है वह सभी। जबकि जो सूचना होती है वह डाटा का प्रोसेस के उपरांत संकलन से बनती है जिसका कुछ अर्थ होता है, जैसे हंड्रेड डिजिट बन जाए, इंडिया एक शब्द बन जाए, यह क्या है, एक सूचना है। आगे बढ़ते हैं। शब्द, आवाज और ऐसे कार्यों को अनुदित करना जिसे लोग सिस्टम यूनिट प्रोसेस करने वाले प्रारूप में समझ सकते हैं, उसे डॉट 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 के रूप में जाना जाता है। ठीक है, तो कोई भी शब्द हो या कोई भी आवाज़ हो या कोई भी ऐसा कार्य जो कि लोग सिस्टम यूनिट से प्रोसेस करने के प्रारूप में समझ लें, उसे किस रूप में जाना जाता है ये हमें बताना है। ऑप्शन ए है डिवाइस ड्राइवर्स, ऑप्शन बी है डिवाइस रीडर्स, ऑप्शन सी है इनपुट डिवाइस और ऑप्शन डी है आउटपुट डिवाइस। तो इसका जो सही है वह है option number C input device. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो इनपुट डिवाइस जो होती है इसके द्वारा शब्द, आवाज और इमेज और ऐसे कार्यों को अनुदित करते हैं जिससे प्रोसेसर डिवाइस द्वारा डाटा प्रोसेस होता है। प्रोसेस के बाद परिणाम के रूप में रिजल्ट आउटपुट डिवाइस से प्राप्त होता है। ठीक है, हम जो भी इनपुट देते हैं उस पर प्रोसेसर प्रोसेस करता है और हमें आउटपुट के रूप में परिणाम मिल जाता है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि कंप्यूटर प्रोसेसर में निम्न भाग सम्मिलित है। ऑप्शन ए है सीपीयू और प्रमुख मेमोरी, ऑप्शन बी है हार्ड डिस्क व फ्लॉपी ड्राइव, ऑप्शन सी है प्रमुख मेमोरी और स्टोरेज और ऑप्शन डी है कंट्रोल यूनिट व एएलयू। तो इसका जो सही आंसर है वह है कंट्रोल यूनिट और एएलयू, यानी जो प्रोसेसर में है प्रोसेसर के कंट्रोल यूनिट और एएलयू ही पार्ट होते हैं। आगे बढ़ते हैं कि जो अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट जिसको हम बोलते हैं एएलयू और कंट्रोल यूनिट जिसको हम बोलते हैं सीयू और रजिस्टर्स, ये सब क्या है, ये सीपीयू के पार्ट होते हैं। जबकि जो रैंडम एक्सेस मेमोरी जिसको हम रैम बोलते हैं यह एक मेमोरी का पार्ट होता है। Thank you दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।